ओम सीगने शेया नमा दोस्तों आपका हरदिक स्वागत है हम बात करने वाले हैं आज के कन्या रासिफल के बारे में कि इनका आज का दिन कैसा रहेगा इनको किन-किन चीजों से सामधाने होगा और किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा इनका व्यापार कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा, केरिर कैसा रहेगा और इनकी लव राइब कैसी रहेगी और स्वास्त की महत्पुन जानकारी भी हम आपको देंगे दोस्तों वीडियो अगर बढ़ाने से पहले मेरे आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब् अदिक महनत करेंगे उसी के अनुकूल आपको लाब प्राप्त होगा आप जीतनी महनत करेंगे भाग्या उतना ही आपका सयोग करेगा घर के बुजूर्गों का आसिरवाद और इसने भी आपको प्राप्त होगा और इससे आपका भाग्य और अदिक तेज हो जाएगा आप अपनी मेहनत दुआरा समय को अपने पक्षमे करने में आज काम्याप रहेंगे तता अपनी बहतर कारिये पेनाली के चलते आप लोगों के प्रसंसा के पात्र बन जाएंगे दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव रहने वाला है घर के बड़े बु देलना बिल्कुल ना करें तता उनकी योजना वे सलापर अमल भी अवस्या करें लापरवाई और आलस्य को आप अपने उपर हावी ना होने दें इसकी वज़े से आपके कई महत्मुन कारिये रुक सकते हैं बादित हो सकते हैं अपने क्रोध पर विशेश नियंतरन रखना होगा वरना आपको ही नुक्सान उठाना पड़ सकता है दोस्तों घर परिवार कैसा रहेगा आज आपसी रिष्टों में मदूर्ता आएगी और माता पिता के साथ समय अच्छा गुजरेगा बड़े बुजूगा का असिर्वाद और इसने आपको सही प्राप्त होगा जिस दोस्तों बात कर लेते हैं विश्टाय और के बारे में विश्टाय संबंदी कारियों को करने के लिए समय अभी अनुकूल नहीं है आपको कुछ नए और अनुबंद प्राप्त हो सकते हैं जिया दोस्तों आरतिके सिती कुछ आपकी अच्छी हो सकती है कारिय चेतर में सभी फैसले खुद लैं बहतर होगा अपनी कारिया पंद लाने को सुधार करें aur कारिये पंदनालियों में सुधार लाईें और अपनी बातों को किसी से सेयर न करें नौकरी पे सच जहतकों के दिन अच्छा रहेगा सामान रहेगा अपनी फाइलों और अपने दस्तावेजों को संभाल कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लवलाइप आज कैसी रहेगी आज दामपते जीवन में रिष्टों में मधूरत आएगी और समय अच्छा व्यतित होगा पारेवारिक मह कासा शुकद रहेगा खुश रहेगा दोस्तों प्रेम संबंधों में भी को भी वीवामी परिवर्ठ होने की आज अउसर प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों बात कर लेंते हैं आपका स्वास्त कैसे रहेricesरेओ करा朝 पीट दर्द जोडो वैं नसो में दर्द जैसी समझे सुध कर सकती हैं अपने स्वास्त का ध्यान रखें और अधिक स्वास्त रहने के लिए अपने यमिच योग करें व्यायायम करें और अधिक स्वास्त रहें